प्रतिभा उम्र की महताज नहीं होती ऐसा ही कुछ कर दिखाया आट वर्षी थर्ड क्लास सैंट पॉल स्कूल बोपालपुरा में पढ़ने वाली विवानशी सैन ने लेक सिटी के फिल्म निर्माता अभिशेग जोशी ने बताए कि लेक सिटी उदयपुर के युवाओं में बढ़ती नशे और ड्रग्स की लत पर अंकुष लगाने के लिए दिककश प्रोडक्शन की और से अपनी आगामी शौट फिल्म मा की सौगंध का निर्मान किया जा र रहा है युवाओं को नशे के दलदल से बचाने के एहम मुद्दे पर आधारत फिल्म के लिए कलाकारों का चैन को चुका है अभिशेग जोशी ने बताए कि विवांशी सेन फिल्म की सबसे छोटी कलाकार होने के साथ ही काफी चुलबुली पस सब के चहेती भी है विवां जोशी की पहली फिल्म साइकल को भी तेरा अंतराष्ट्री पुरसकारों से नवाजा गया है फिल्म के लिए निर्मात अभिशेग जोशी को इंटरनेशनल एक्सलेंस अवार्ट से भी नवाजा गया था फिल्म में अमिताब बच्चन के डुप्लिकेट साथी मुकुल जैन महिंद्र दमामी, कृष्णा, नागर्ची, रमेश नाक्ता, दक्ष सियाल, नरेश चोहान, निहाल कलाल, स्नेहा शर्मा के साथ, हेमाक्षी, लोहार और विवाशी सेंट अपने अपने किरदारों में नजर आएंगे जोशी अपने फिल्म की शूटिंग आगामी दो मा में पूरी कर लेंगे, उसके बाद इसे रिलीज करेंगे, फिल्म में बियोपी यश पानियार और म्योजिक शानवास खान का होगा, साथ ही फिल्म के निर्माण में आरोग्य सेवा संस्थान नशा मुक्ति केंद्र का महत पूर्ण योगदान रहेगा. हम लोगों ने एक कास्टिंग फाइनल किये और मा की सोगंद के नाम से एक मूवी बना रहे हैं, ये मूवी बैसिकली जिस तरह से ड्रग एडिक्शन युवाओं में बढ़ता जा रहा है, उस पर कॉंसंट्रेट है, किस तरह एक परिवार के संसकार, एक बच्चे को ड्रग फाइनल कर दिये और जल्दी हम इसकी शूट करेंगे और डेड़ से दो महिने में मा की सोगंद जो मूवी है, वो आप लोगों के सामने होगी, युवाओं के लिए प्रेणा इस मूवी में है ये बात कि एक परिवार के संसकार, युवा को किस तरह से नशे से दूर कर सकते हैं और नशे से जब वो दूर होता है या उसकी इच्छा शक्ती है कि मैं नशे को छोड़ूं तो हमारे समाज के कौन-कौन लोग उसकी मदद करने के लिए आगे आ जाते हैं, ये चीज उसके अंदर दिखाई गई है, एक है पहलू पर हम लोग काम कर रहे हैं और जल्दी इस मुवी को आप लोगों के सामने लेकर आएंगे